Hello everyone, welcome back to another video, I hope all you guys are new to see friends, so guys, आज किसमें बात करने वाला आपका फोजालो अकैडमी के बारे में, देखिए ये जो अकैडमी है वो आपकी जुरिस्टी की तयारी करवाती है, तो जो भी एक जुरिस्टी एस्पेरेंट होते हैं, उनके मन में काफी सरे सवाल होते हैं किसी कोचि कि जो है, वो syllabus क्या सबसे पहले complete time पे हो पाएगा की नहीं, study material कैसे मिलते हैं, batch का size क्या होता है, और तमाम जो उनके सवाल होते हैं, fees कितनी होगी, maze की तयारी जो है, वो कैसे होती है, और क्या मतलब हर subject के लिए क्या अलग-अलग faculty मिलेंगे की नहीं, तमाम जो भी आपके स सबस्क्राइब दो के लिए, आज का बडियों में सुरू कर रहे हैं, देखें दोस्तों सबसे पहले location की अगर मैं बात करूँ तो Delhi में है, और ना सिर्फ offline है, online के भी सुदा है, आगर मैं discuss करूँगा, तो मुखरजी नगर में है, GTV नगर में है, और विडाट नगर में है, तो almost 10-11 classroom है इनके, और यहाँ पे आप जो है वो app के थ्रू जो है online की पढ़ाई करेंगे, और offline में जो है, of course coaching में ये centers है, यहाँ पे आप जाके अपनी पढ़ाई कर सकते हैं, देखें अगर मैं course की बात करूँ तो यहाँ पे UDC की तयारी करवाई जाती है, all states की, APO की हो ग attractive होती है, देखें हर सल यहाँ पे क्या होता है कि 1500-2000 students जो है यहाँ पढ़ाई करते हैं, देखें अगर मैं बात करूँ तो almost 11-12 faculty आपको देखने को मिलेंगे, जो हर subject के लिए अलग-अलग faculty यहाँ पे होते हैं, ऐसल निए कि एक ही faculty जो है वो दो subject पढ़ा रहा है, हर subject के ल उसके बाद जो इतने भी topic wise जो आपके chapters होते हैं, उस पे जो है वो bullet notes वहाँ पे मौजूद होते हैं, और उसी से जो है आपके classes जो है वहाँ पे faculty जो होते हैं, teacher जो होते हैं, उससे पढ़ाई करवाते हैं, और इससे क्या होता है कि आपको pre जब exam आपके नजदीक आएगा तो उससे आप जल्द से जल्द revision कर लोगे, और इसमें खास बात यह होती है कि starting में जो है आपका minutes का question मौजूद होता है, उसके बाद जो है जिते भी chapter के syllabus हो गया, उसके bullet notes हो गया, last में जो है वो pre के question भी होते हैं, इससे क्या होता है कि आपको revise करने में और एक जो होगा कि हाँ इस subject से या, इस topic से mains में कैसे question आते हैं, pre में कैसे question आते हैं, यह काफी help होता है, और teacher जो है वो directly bullet notes से भी पराते हैं, ताकि classes में जो है वो काफी interactive session हो सके और ज़्यादा समय जो है वो नश्ट ना हो, इसके अलावा जो है वो comprehensive study material मिलता है सारे विशह पर, जैसे कि आप इसके बाद जो है आपको test booklet मिलता है, इसमें देखे क्या होता है कि आपको almost 40,000 question जो है वो pre के रहते हैं, मतलब previous जितने भी states के exam हुए pre में उसे question मिलेंगे, 15,000 जो है वो आपको mains के question होगे, जितने भी आपके previous mains हुए है, जितने भी states के उसके question मिलेंगे, तो ये काफी एक अच्छा, आपको question bank type का मिल जागा, जिसमें कि आपको बाहर जाने CRPC का है या IPC का है, तो उसे जो भी topic होगा, जितने भी previous exam में, जैसे के हर state में आपके IPC के कुछ particular topic होगा है, जितने भी आपके exam में question आ है, चाहे हो pre का हो या mains का हो, topic wise जो है वो आपको previous pre और mains के question देखने को मिल जाएंगे, और state bifurcation होता है, जितने भी states के वो देखने को मिल जाएंगे, साथी pre का भी होता है, और mains का भी होता है, तो ये इसमें एक अच्छी बात है, और इसके अलाबा जो है case judgment हो गए, case law के related judgment हो गए, उसके भी notes मिलता है, और ना सिर्फ ये तो मिलता ही है, साथी class में जो है वो आपको पढ़ाया जाते हैं, तो उसमें भी आप जो offline के candidate है, वो online भी दे सकते हैं, और जो online के candidate है, वो coaching में भी जाकर अपना offline test दे सकते हैं, वो आगे मैं बात करूँगा कि offline और online में क्या फरक आपको देखने हो मिलेगा, लेकिन यहाँ पर क्या है, कि testry जो है वो हर मंड़े को होता है, pre और mains पर जिते भी आपके weekly जो ची पर जाके अपनी जो doubts है, आपना टेस्ट है, वो सब कुछ जो है वहाँ पर discuss कर सकते हो, बाते कर सकते हो, देखें इसके अलावा जो है crash course भी चलता है, मालेजी अभी जैसे कि जारगन UDC का आया हुआ है notification, तो crash course भी चल रहा है, उसमें अलग से कोई आपको कीज देने की जर पाओगे, और साथ में जो है आपना course जो normal है वो चली रहा है, ना सिर्फ इसके लिए APO के लिए आप लोग सकते हो, और course खतम होने के बाद आपको इसा नहीं है कि इनकी liability खत्म हो जाती है, यहाँ पे जो है वो आपनो course मालेजी अपना खत्म हो गया है, तो इसके बाद भी जो है आप coaching में जाकर या online अपना crash course भी कर सकते हो, साथी test series जो होती है उसको भी दे सकते हो, faculty से जो है doubt भी पूल सकते हो, तो यह काफी एक अच्छा है कि आपके course मालेजी खत्म भी हो गया है, तो उसके बाद भी जो है वो सारी सुद्धा उठा सकते हो, जैसे कि crash course हो गया या आपके test series हो गई, देखें, online और offline students में क्या, मतलब यहाँ वे आप जो course लोगे, मालेजी online के लेते हैं या offline के लोगे है, तो online में यह difference है, मालेजी आपने of course online लिया है, तो आपको सारी जो classes है वो online होगी, बागी सब कुछ same है, आप अगर चाहें तो institute में भी जाकर जो ह है, वो आप अपने faculty से doubt पूछ सकते हैं, और offline वाले के लिए सब कुछ जो है, वो आपको मिल जागा, मालेजी आपको classes हो जाती तो आप online भी देख सकते हो, या बाद में आपको किसी subject का revision करना है, तो उसके लिए तो faculty वहाँ पे classes तो नहीं चल दिया होगी, लेकिन online में में बजुद रहा तो आप online में जो है, वो आपना कोई भी subject देखकर revise कर सकते हो, देखें, इंग्लिस regular जो batch होगा, इंग्लिस judici की जो batch होगी, वो आपके timing में बता दो, कि 10 से 2 होगा, morning में और evening में होगा, वो आपका 3 से 7 बजे तक का, और course का duration है, वो almost, मैं समझता हूँ कि 15 म में ही, जो है, वो सारा syllabus, जो है, वो complete करवा दिया जाता है, इसके अलावा जो है, एक weekend batch चलता है, आपका 10 से 4 बजे के बीच में, और ये duration जो होता है, वो 22 मंत का होता है, माले जी जो working में है, या आपको समय नहीं मिल पाता है, तो weekend में class करना चाता है, तो उसके लिए जो ह देखे, fees के अगर में बात को लो, offline जो regular batch होता है, इसमें जो है, वो आपको 1,90,000 होती है, और discount के बाद जो है, वो 1,80,000 होता है, इसके लिए आपको classes, जो है, वो registration, batch अब सुरू होकर आपको registration करवाना हो, वागे में बात कर लूँगा, हिंदी में जो है, वो आपका 1,60,000 होता है, उसको discount के बाद जो है, वो 1,50,000 हो जाएगी, इसका बाद एक और batch चलता है इनका, जिसमें की आपका recorded come live होता है, इसमें doubt session भी होती है, तो इसमें 1,40,000 जो है, वो fees होती है, और discount के बाद 1,30,000 जो है, आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएगी, तो registration के लिए जो registration कर सकते हो, आपको 10,000 जो है, वो discount automatically मिल डाएगा, इसकी खास बात किया है कि आप में, जैसे कि जो भी candidate होंगे, या offline या online वाले, तो उनको जो है unlimited time जो है, वो अपनी batch देख सकते हो, जैसा नहीं कि एक बार ही limit रहता है, या दो बार या तीन बार, जैसा नहीं है, unlimited देख स इसके साथ भी जो है, MOU sign किया, अगर आपको parents जो है, वो डेली पुलिस में है, या आप खुद देली पुलिस में काम करें, रिकायर है, तो आपको पीस में जो है, आपको discount मिल जाएगा, इसके साथ में बता दू कि कोचिंग जो है, आपके देली के CM है, स्री अरवीन के इसके अलावा जो है, वो डेली में जो है, वो परुडेशन हो गया, इसके अलावा डेली में, जो है, वो डेली का हो गया, आपका रस्थान, गुजरात, और हर स्टेट में, ना सिर्फ जुडिस्वी में ही, और अन्य जिसे APO के एक्जाम होते है, Qlatt के ठूड जो होता है, कोचिंग की तो काफी सरी सुधा मिल जाती है जो online के candidate है वो offline जाकर जो है वो अपने जो है वो पेपर वे गरत चेक करवा सकते हैं सिर्फ कर सकते हैं, Sau है चीज़े है अगर आप ठीक MR हो सकते हैं एस बीडियो में ते는 आशकरता हूं आपको अच्छा हो और जो भी जुरूरी डीटेल्स होगी वह आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी तो आज क्रें बसीता हैं आसकर करते ही वीडियो अच्छा लगा होगा यहां तक देखते वीडियो को जरूर लाइक केजीगा चैनल पर नहीं सब्सक्राइक वीडियो में बाबाइस वीड और लाइस क्लिए ख्ड़र लाइस क्वेशन नहीं में बाइस कि बा लाइस कार में जाकॉर क्या लाइस कार थायाओ सुमें